Hello friends, welcome back to my YouTube channel काइन मास्टर में इस तरह से अपना YouTube बटन कैसे बनाएं जैसे देखे इस तरह से YouTube बटन बनाने के लिए काइन मास्टर में एक वीडियो की और सकता होगी वह वीडियो हम आपको बताते हैं कैसा होगा उसके बाद आपको काईन माश्टर को open करना है open करने के बाद new project पर click करें click करने के बाद कोई एक frame size select कर लें select करने के बाद create पर click कर दें click करने के बाद आपको एक वीडियो यहां से ले लिजी जिस पर आपको लगाना है subscribe button उसके बाद जैसे हम यहाँ पर एक वीडियो को सलेट कर ले रहे हैं सलेट करने के बाद जैसे हमको यहाँ पर इसके बीच में लगाना है इस वीडियो के यहाँ पर हमको लगाना है उसके बाद हम clear पर क्लिक करें क्लिक करने के बाद media पर क्लिक करें आप वह वीडियो ले ले लेजिए सब्सक्राइब बटन यहाँ पर लेने के बाद इस तरह से आपको दिखाई देगा इसकी लेंथ इस तरह से आपको दिखाई देगा उसके बाद नीचे के लिए क्रॉपिंग कर लेजिए जो नीला है इसको क्राप करके निकाल देजिए जो इसको बैख आ जाईएगा, पहले क्रोपिंग कर लेते हैं ठीक से ठीक से क्रोपिंग कीजिएगा तो ठीक रहेगा, देखिये यहां से हम क्रोपिंग कर लिये हैं यहां बटन के किनेरी किनेरे आप हरा रंग का दिखाई दे रहा है उसके लिए यहाँ पर Chrome app की पर क्लिक करें क्लिक करने के बाद इसको इनेबल कर दें इनेबल करते ही आपको जो हरा रंग दिखाई दे रहा था कायब हो जाएगा और इसको जिस भी वीडियों लगाना हो उस वीडियों के अनुसार जहाँ पर आपको सेट करना हो वहाँ पर सेट कर लीजिएगा आपको हम दिखाते हैं यह सेट हो चुका है किस तरह से दिखाई देगा इस तरह से आप लगा सकते हैं इस वीडियों में आप देख सकते हैं इस तरह से यूट्यूब बटन से सब्सक्राइब बटन लगा सकते हैं इस बटन को आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो सस्क्राइब बटन वीडियो को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमाई टेलिग्राम पर क्लिक करें टेलिग्राम पर सार्च करें या फिर यसके कैरियर सार्च करने के बाद यहापर आप देख लिजिए का उसी में यह वीडियो रहेगा आप वहाँ से जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं